महराष्ट्र के अकोला में शादी समारों के बीच सोने के आभूशन चोरी का मामला सामने आया है मामला सिंधी कैमब पक्की खोली का है जहां लक्षमन मुहंदास धिंगरा का शादी समारों चल रहा था उसी बीच पर्स में रखे दुलहन को देने वाले सोने के आभूशणों को अग्यात युवक लेकर फरार हो गया पर्स में 25 ग्राम के सोने की चूड़ी, 14 ग्राम का मंगल सूत्र, मोबाइल सहित 50 हजार रुपे नकदी रखे हुए थे वहीं CCTV चैक में युवक पर्स लेकर फरार होते नजर आ रहा है, मामले की शिकायत अकोला के दाब की रोड पुलिस स्टेशन में की गई है, वहीं पुलिस मामले की जाच में जुटी है अकोला से समादाता शाहिद इकबाल की रिपोर्ट